हेलो एवरीवन, स्वागत है हमारे cooking ब्लॉग में। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम बना रहे हैं एक अलग तरह के पकौड़े जो पोई के पत्ते से बनता है। तो फिर चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। ये poi ka patta है, इसको हम धो करके अच्छे से साफ़ कर लिए हैं और इसका सारा पानी हटा लेना है, या फिर आप कपड़े से पोंछ लें या फिर हाथ से पोंछ लें, एक्स्ट्रा पानी नहीं रखना है इसमें। अब हम इसके लिए कुछ घोल तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए हम दो बड़ा चम्मच चावल का आटा लिए हैं, एक tablespoon बेसन, Half tablespoon यहाँ पे हम कॉर्नफ्लोर लिए हैं और Half teaspoon यहाँ पे ajwain लिए हैं। इसको थोड़ा सा हम क्रश कर लिए हैं। अब हम इसको मिला लेते हैं और इसमें हम लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार, हल्दी और ये चाट मसाला ऐड करेंगे और ये हरी मिर्च है। इसमें हम एक्स्ट्रा मसाले ऐड नहीं कर रहे हैं बिल्कुल। अब हम इसे थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके एक गाढ़ा सा घोल बनाएंगे। एकदम थोड़ा-थोड़ा ही पानी ऐड करें। और इसको हम घोल बनाने के बाद लगभग पाँच मिनट के लिए हम रेस्ट करने देंगे। तब ये और थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा, जिसमें चावल के आटे थोड़े से फूल जाएंगे। अब हम इसमें lemon juice ऐड कर रहे हैं और थोड़ा सा गर्म तेल ऐड कर रहे हैं। अब यहाँ हम छोड़ दिए हैं पाँच दस मिनट। अब हम इसमें poi ka patta डाल करके उसको गर्म तेल में डीप फ्राई करेंगे। तो इस तरह से हम फ्राई करेंगे इसको और ये बहुत ही कुरकुरा नाश्ता बनता है। चाय के साथ ये बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। और इसे मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है। हल्का सा ब्राउन कलर आ जाए। अब ये फ्राई हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेते हैं। ये बहुत ही क्रिस्पी बनता है। और अब बचा हुआ पत्ता को भी हम इसी तरह फ्राई कर लेंगे। इसमें आप चाहें तो बेसन नहीं ऐड कर सकते हैं, सिर्फ चावल के आटे से ही बना सकते हैं।
ये दोनों फ्राई हो चुका है, हम इसको निकाल ले रहे हैं। और इस तरह से बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.